नमस्कार, welcome to Honest Astrologer YouTube channel and today I am going to answer a question for one of my regular viewers Chanchal ji, जिन्होंने बार बार एक ही सवाल पूछा है कि शनि शुक्र दशा या शुक्र शनि दशा इतनी मुश्किल क्यों जाती है। शनि महादशा पे मैंने काफी कुछ लिखा है, मेरी किताब में भी लिखा है Bad Boys of Astrology जो Amazon पे अवेलेबल है, लेकिन इस पे फॉर सम रीजन मैं वीडियो बना नहीं पाया अभी तक डिस्पाइट एवरीथिंग, क्योंकि एक तो ये बहुत डिटेल्ड और लंबा कंटेंट है इसका। शनि में there is nothing easy about Shani. Shani आप कुछ भी करेंगे तो उसमें टाइम और एफर्ट बहुत ज्यादा लगेगा। अगर मैं शनि महादशा पे वीडियो बनाऊंगा तो वो कम से कम 40-45 मिनट का बनेगा पूरा, उसको मुझे पूरा समझाना पड़ेगा। तो हो सकता है मैं पहले पॉडकास्ट बनाऊं, बाद में उसका वीडियो बनाऊं। लेकिन चंचल जी ने यह सवाल बहुत बार मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछा और आज मैं इसका जवाब उन्हें देने का प्रयास करूंगा। अब इसके लिए एक एग्जाम्पल, मेरी कोशिश रहती है कि मैं पॉप कल्चर से या आ, कुछ मूवीज वगैरह से एग्जाम्पल्स दूं जो लोगों को जल्दी समझ में आ जाएं। सो, शनि शुक्र पीरियड खराब क्यों जाता? कई बार लोग मुझसे पूछते साहब ये तो दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं आपस में, तो इनका तो पीरियड अच्छा जाना चाहिए। ऊपर से सुनने में बात लॉजिकल लगती है, लेकिन वही मैं कहता हूं प्लैनेट्स को समझना बहुत जरूरी है, उनके नेचर को पहचानना बहुत जरूरी है। शनि शुक्र ये दोनों बेस्ट फ्रेंड्स हैं, लेकिन दोनों के मिजाज एकदम उलट हैं। अब इनको समझाने के लिए मैं एक एग्जांपल यूज करता हूं। अगर किसी ने Godfather सीरीज देखी हो पार्ट वन और पार्ट टू, और Godfather एक ऐसी मूवी है जिसमें एस्ट्रोलॉजी के बहुत सारे लेसन है। For example Don Corleone is a hardcore Capricorn, Michael Corleone is more of a Scorpio person with a heavy Shani, Fredo is more of a Pisces person with a heavy Shukra. लेकिन उसमें जो इन दोनों का रिलेशनशिप है वो शनि शुक्र जैसा थोड़ा दिखाया गया है। पर्टिकुलरली ये जो रेक्टेंगल फोटो आप फ्रेम में देख रहे हैं, ये सीन था जो शनि शुक्र दशा को डिफाइन कर देता है। देखिए शुक्र शनि का दोस्त है, लेकिन उससे डरता बहुत है शुक्र। ओके, कई बार होता है ना उल्टे मिजाज के दोस्त होते हैं, एक है उसको खूब मस्ती करनी है और दूसरा है वो बहुत ग्रम्पी है, उसको सिर्फ काम करना है और वो मस्ती करने वाले को हड़का के रखता है थोड़ा। इनका रिलेशन ऐसा ही है। इसीलिए शनि शुक्र कुंडली में इकट्ठा बैठे तो उसको अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि शुक्र को पार्टी करनी है, शुक्र को मस्ती करनी है, शुक्र को चीजें एंजॉय करनी है और शनि को सिर्फ काम करना है।
और शनि इतना पावरफुल है कि वो शुक्र को ब्लॉक कर देता है। यूँ समझिए, अब समझिए, जब भी शुक्र शनि के प्रभाव में आता है तो उसका पार्टी करने की एबिलिटी खत्म हो जाती है। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ इस मूवी से, Godfather से। इसमें एक सीन होता है, फ्रेडो एक होटल को मैनेज कर रहा होता है और माइकल वहाँ पे किसी काम से जाता है उस होटल के डील करना। तो जब ये जाता है तो फ्रेडो उसके लिए पूरी पार्टी का इंतज़ाम रखता है, खाना, म्यूज़िक, लड़कियाँ, सारा कुछ। और माइकल ये सब देखते ही बहुत गुस्सा हो जाता है और सब कुछ बंद करवा देता है, लोगों को बाहर निकाल देता है, फ्रेडो को अड़का देता और बिज़नेस डील शुरू कर देता। आप देखेंगे इसमें माइकल फॉर सम रीजन उसने कपड़े भी काले पहन रखे, इसने बिल्कुल शनि मोड में था उस सीन में ये कैरेक्टर। और फ्रेडो देखेंगे उसने क्रीमिश व्हाइट के कपड़े पहने हुए हैं which is the colour of Shukra, चश्मा वश्मा लगा के मस्त एकदम तैयार होकर के, but you can very easily make out कि इसकी माइकल के आगे नहीं चलती, right, because Michael is a Shani incarnate in this scene. Fredo Shukra जैसा उसको पार्टी करनी ज़्यादा काम नहीं करना, बट माइकल ने आके उसको हड़का दिया, पार्टी बंद करा दी। इसी तरह से जब शनि शुक्र की दशा में चलता है या शुक्र शनि की दशा में चलता है तो शुक्र की कभी नहीं चलती, जब भी चलेगी शनि की चलेगी। छुरी तरबूज पे गिरे या तरबूज छुरी पे, कटता तरबूज ही है। सो, हमारी ज़िंदगी में जो कुछ भी सरस है, जिन चीजों से भी हमें आनंद मिलता है, खुशी मिलती है, ज़्यादातर चीजों का स्वामी शुक्र है। और पर्टिकुलरली जिनका शुक्र अच्छा होता है उनके लिए शुक्र शनि और शुक्र केतु पीरियड बहुत गंदे जाते हैं। तो शनि शुक्र से प्यार बहुत करता है, लेकिन उसके इजी गोइंग पार्टी वाले वेस को वो अप्रूव नहीं करता। ओके, तो इस पीरियड में अगर आपको सुख की उम्मीद है भूल जाइए। खासतौर पे इसका हमला होता है मैरिटल और रोमांटिक चीजों पे और थोड़ा लग्जरी की चीजों पे। अक्सर मैंने देखा इस पीरियड में डिवोर्सेस और ब्रेकअप्स बहुत होते हैं, because Shukra rules romance and marital bliss. उसके अलावा मैंने पारिवारिक कलेश बहुत देखे हैं और इंसान को अक्सर अपोजिट जेंडर परेशान करता है। सो, ये बहुत ग्रम्पी और डिफिकल्ट पीरियड होता है। अच्छी बात यह है कि ये खत्म होते होते शनि जो है प्योरीफाई कर देता है और कहता ठीक है भाई अब जाओ पार्टी करो। फिर आ, आ, शुक्र की दशा है तो आगे शुक्र बुध आएगा और शनि में शुक्र चल रहा है आपका तो उसके बाद में सूर्य आएगा, which are considerably better periods than a Shani Shukra. So Chanchal ji, this was for you, I hope this was helpful. बाकी इस पे हम फिर कभी डिटेल में पूरा वीडियो बनाएँगे शनि महादशा पे, तब मैं इसके बारे में और बोलूँगा। Good bye, God bless.